Hi everyone, welcome to our YouTube channel Mining Technical. आज के इस वीडियो में हम लोग Winding in Mines के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग हॉलेज वर्सेस Winding, Winding के इक्विपमेंट और साथ ही साथ कोल इंडिया लिमिटेड के वेरियस सब्सिडीज के एग्जामिनेशन में पूछे गए कुछ सवाल के बारे में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो उन कैंडिडेट्स के लिए, उन स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है जो अपकमिंग BCCL या कोई भी सरदार ओवरमैन का एग्जाम दे रहे हैं, या फिर वैसे कैंडिडेट्स के लिए भी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो फर्स्ट क्लास या सेकेंड क्लास का एग्जाम दे रहे हैं। अगर आप विनिंग एंड वर्किंग दे रहे हैं या लेजिस्लेशन भी दे रहे हैं तो उनमें भी इस टॉपिक से कई बार सवाल पूछे गए हैं, तो ये आपके लिए भी, भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो है। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, इसमें आपको कॉन्सेप्ट भी मिलेंगे और साथ ही साथ इसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मिलेंगे। Welcome to chapter number 5 winding in mines का module number 1 introduction to winding. आज के इस मॉड्यूल में हम लोग डिस्कस करेंगे haulage versus winding, winding equipment और साथ ही साथ कोल इंडिया लिमिटेड में के वेरियस सब्सिडीज के एग्जामिनेशन में आए हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप बात करेंगे हम लोग हॉलेज वर्सेस Winding के बारे में। तो अगर बात करी जाए हॉलेज की, तो हॉलेज बेसिकली कंसर्न होता है मटेरियल ट्रांसपोर्टेशन के लिए हॉरिजेंटल या फिर इंक्लाइंड पाथ में, यानी जो हॉलेज होगा उसमें हमारा जो ट्रांसपोर्टेशन होगा वो हॉरिजेंटल हो सकता है या इंक्लाइंड हो सकता है, उस पाथ को फॉलो करेगा। वेयर एज अगर हम लोग Winding के बारे में बात करें तो Winding प्राइमरली फोकस करता है on a vertical transportation, vertical direction में ही इसमें ट्रांसपोर्टेशन होता है। क्या ऐसा भी नहीं है कि Winding हमेशा ही वर्टिकल ट्रांसपोर्टेशन ही फॉलो करता है, ऐसा भी नहीं है। कुछ केसेस हैं जहाँ पर हम लोग जब इंक्लाइंड शाफ्ट का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर जो Winding है वो इंक्लाइंड पाथ भी फॉलो करता है, पर वो काफ़ी रेयर होता है। तो Winding जो है वो फोकस करता है वर्टिकल ट्रांसपोर्टेशन, हॉलेज फोकस करता है हॉरिजॉन्टल या फिर इंक्लाइंड ट्रांसपोर्टेशन। इसका एग्जाम्पल भी आप समझ सकते हैं कि हॉलेज सिस्टम में आपका कन्वेयर बेल्ट का ट्रांसपोर्टेशन जो होता है वो आ जाता है, टब का यूज जब हम लोग करते हैं रोप हॉलेज में वो आ जाता है, लोकोमोटिव्स इसमें आ सक-, आ जाता है, डंपर वगैरह भी इसमें आ जाते हैं। वेयर एज हम लोग Winding की बात करें तो Winding पूरा Winding सिस्टम आता है जिसमें Winding ड्रम, ropes, cages या skips वगैरह शामिल होते हैं। तो अभी हम लोग नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं Winding Equipment के बारे में। तो Winding Equipment टोटल जो है आपको सात याद करना है, ठीक है, जो Winding के इक्विपमेंट कहलाते हैं। सबसे पहला कौन सा इक्विपमेंट है, केज या स्किप। इसका इस्तेमाल मेन मटेरियल और मिनरल को ऊपर नीचे करने के लिए किया जाता है, रेजिंग या लोअरिंग करने के लिए किया जाता है। दूसरा जो इसका इक्विपमेंट है वो हेडगियर। ये टावर जैसा दिखने वाला स्ट्रक्चर होता है, स्टील या कंक्रीट का बना होता है। इसके बाद है Winding रोप। इसके बाद है एक set, set of attachment between cage and winding rope, जिसको हम लोग बोलते हैं सस्पेंशन गियर। इसमें केज चेन शामिल होता है, रोप कैपल शामिल होता है और डिस्ट्रीब्यूशन प्लेट शामिल होता है, डीलिंग्स वगैरह शामिल होता है। तो सेट ऑफ अटैचमेंट जो है केज और Winding रोप के बीच में जो हम लोग लगाते हैं उसको हम लोग बोलते हैं सस्पेंशन गियर। तो वही इक्विपमेंट हो गया। उसके बाद आता है हेडगियर पुली। हेडगियर के ऊपर एक पुली रहता है, उसको हम लोग बोलते हैं हेडगियर पुली, वो भी इसका पार्ट है, इक्विपमेंट का पार्ट है। Winding ड्रम या शीव, और साथ ही साथ एक Winding इंजन जो स्टीम इंजन भी हो सकता है, इलेक्ट्रिक मोटर भी हो सकता है, और इसके कंट्रोलिंग अपरेटस आ जाएंगे। इसके अलावा गाइड्स भी आ जाएंगे, जिसका काम है कि जो केज है उनको प्रॉपर जो है गाइड करना, नीचे जाना, ताकि अंडुलेशन ना हो या दो केज आपस में टकरा ना जाए, तो इसके लिए गाइड दिया जाता है। तो ये टोटल 7 इक्विपमेंट ऑफ Winding आपको याद कर लेनी है। सबसे पहले बात करेंगे, अच्छा यहाँ पे डायग्राम भी, इसको भी समझ सकते हैं आप। तो सबसे पहले देखिए ये अपना शाफ्ट है, शाफ्ट ये नॉर्मल डेकिंग लेवल या बैंकिंग लेवल बोल सकते हैं। ये देखिए ये हमारा Winding रोप है, ठीक है, ये पूरा यहाँ तक गया हुआ है Winding रोप। अब ये देखिए ये है Winding ड्रम, इस पर कनेक्टेड होगा अगर इलेक्ट्रिक Winding इंजन है तो मोटर।
इसके अलावा यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है पुली, वो है हेडगियर पुली। इसके अलावा आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे पूरा सेट ऑफ अटैचमेंट, इसको बोलते हैं सस्पेंशन गियर, और ये हमारा रहा केज, और इस पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं हेडगियर। तो ये कुछ Winding के इक्विपमेंट हो गया। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं हेडगियर के बारे में। तो हेडगियर देखिए एक ऐसा स्टील या कंक्रीट का स्ट्रक्चर है जो शाफ्ट के माउथ पे बनाया जाता है, शाफ्ट के मुहाने पर बनाया जाने वाला जो स्ट्रक्चर है, जो स्टील का या कंक्रीट का बना होता है, उसे हम लोग हेडगियर कहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो स्ट्रक्चर बनाया गया है हेडगियर, ये बनाया गया है कंक्रीट का, और यहाँ पे आप जो देख रहे हैं यहाँ पे जो हेडगियर बनाया गया है वो स्टील का बनाया गया है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं लिखा हुआ भी है कि लकड़ी का बना हुआ हेडगियर माइनिंग के लिए प्रतिबंधित है, प्रोहिबिटेड है। आप या तो स्टील का बना सकते हैं या फिर आप कंक्रीट का बना सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हेडगियर बनाने का मेन पर्पस क्या है। तो इसका पर्पस है जो भी हेडगियर पुलिस पे लगा हुआ है उसको, उसके वजन को सपोर्ट करना, Winding रोप के वेट को सपोर्ट करना, केज के वेट को सपोर्ट करना, गाइड रोप के वेट को सपोर्ट करना, ये इसके कुछ पर्पसेस आते हैं। साथ ही साथ केज को बैंकिंग लेवल तक गाइड करना, ये पर्पस ऑफ हेडगियर है, हेडगियर का उद्देश्य है। अगर बात की जाए स्ट्रेंथ ऑफ हेडगियर की, की, कि हेडगियर कितना उसका स्ट्रेंथ होना चाहिए, कितना ताकतवर होना चाहिए हेडगियर, तो ये इतना ताकतवर होना चाहिए कि डेड लोड को विथस्टैंड कर सके, डेड लोड को, ठीक है, सह सके, इतना ये कैपेबल होना चाहिए। लाइव लोड को भी सह सके, इतना कैपेबल होना चाहिए, और साथ ही साथ विंड प्रेशर को भी झेल पाए, इतना इसका स्ट्रेंथ होना चाहिए। अब यहाँ पे टर्म आया है डेड एंड लाइव लोड। ठीक है, ये डेड एंड लाइव लोड क्या है जी, उसको भी थोड़ा देख लेते हैं। तो देखिए डेड लोड का मतलब वेट ऑफ हेडगियर, ठीक है, वेट ऑफ हेडगियर, और साथ ही साथ वैसा हर एक वेट जो Winding के टाइम चेंज नहीं होता है, वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, तो उसको जनरली हम लोग क्या बोलते हैं, डेड लोड। एग्जाम्पल जो खुद वाइट हेडगियर है उसका लोड, हेडगियर पुली का लोड, और साथ ही साथ इसमें जो इक्विपमेंट लगे होते हैं उसका लोड, जो कि Winding ऑपरेशन के दौरान उनका जो वेट है वो चेंज नहीं होता है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, डेड लोड। वेयर एज जो लाइव लोड होता है वो वैसे वेट होते हैं, वैसे लोड होते हैं जो चेंज हो जाते हैं जब भी हम लोग Winding ऑपरेशन करते हैं। इसमें शामिल हो जाता है वेट ऑफ रोप, केज का वेट हो गया जब भी वो मूव अप एंड डाउन करते हैं, तो ये सब लाइव लोड में आ जाते हैं। लाइव लोड जो है कई सारे एक्टिविटीज़ के ऊपर निर्भर करता है, जैसे कि winding process, length of rope की, Winding रोप का लंबाई कितना है, केज में कंटेंट, कंटेंट क्या है, या केज में कितना सामान भरा हुआ है, कितना कोयला, कितना मिनरल भरा हुआ है, तो इस पर भी निर्भर कर रहा है। और साथ ही साथ डायनेमिक फोर्सेस पे भी निर्भर करता है, जब भी केज ऊपर या नीचे आता है, एक्सेलरेट करके डिसेलरेट करके, तो इस पर भी लाइव लोड जो है वेरी करता है, डिपेंड करता है। तो डेड लोड जो कांस्टेंट रहता है, लगभग चेंज नहीं करता है समय के साथ, लाइव लोड जो चेंज करता हो। एग्जाम्पल आपको याद कर लेना है, ठीक है, हेडगियर पुली हो गया, ठीक है, हेडगियर का खुद का वजन हो गया, ये सब क्या है, डेड लोड है। वेयर एज जो Winding रोप हो गया, केज हो गया, ये सब क्या है, ये सब लाइव लोड की श्रेणी में आते हैं। अगर मैं बात करूँ डिज़ाइन ऑफ हेडगियर के बारे में कि हेडगियर का डिज़ाइन कैसे करते हैं, तो देखिए हेडगियर का जब डिज़ाइनिंग होता है उसमें आपको वर्टिकल कॉलम या वर्टिकल गर्डर भी लगता है और हॉरिजॉन्टल कॉलम या हॉरिजॉन्टल गर्डर भी लगता है। ठीक है, यहाँ पर आपको वर्टिकल गर्डर और हॉरिजॉन्टल गर्डर दोनों की आवश्यकता पड़ती है।
ये जो वर्टिकल जो कॉलम है, ठीक है, जो वर्टिकल कॉलम है वो कनेक्टेड रहते हैं हॉरिजेंटल गर्डर से, ताकि जो स्ट्रक्चर है वो स्टेबल रहे। ठीक है, vertical member of the headgear are narrow at the top compare to the bottom. यहाँ पे ये भी देखा गया है कि जो हमारा जो वर्टिकल मेंबर है, मतलब वर्टिकल मेंबर का मतलब वर्टिकल गर्डर, तो ये देखिए नैरो होता है टॉप की तरफ और वाइडर होता है बॉटम की तरफ। देख रहे हैं ये क्या, देखिए नैरो होता चला जा रहा है, नीचे देखिए कितना ज़्यादा चौड़ा है, ऊपर बहुत ही कम चौड़ा है। ठीक है, इसलिए किया जाता है ताकि जो है नीचे वो स्टेबल रहे। ठीक है, ये नीचे जो है काफ़ी ज़्यादा स्टेबल रहे, इसलिए ये जो है इस तरह का नैरो जो है आप टॉप पोर्शन पे हम लोग ये करते हैं। अब जो वर्टिकल मेंबर है वो उसको बैटरिंग भी करते हैं, बैटर्ड बैटर्ड भी रहता है वो वन इन एट या वन इन टेन में। बैटर्ड का मतलब क्या होता है? बैटर्ड का मतलब बोला गया है कि जो वर्टिकल मेरा गर्डर है या वर्टिकल मेंबर है, हर आठ दस यूनिट में, हर आठ से दस मीटर पे जैसा भी है, तो हर आठ से दस यूनिट पे हाइट पे क्या होगा कि एक मीटर अंदर जो है हमारा, ठीक है, इस डायरेक्शन में हल्का सा हम लोग इंक्लाइन कर देंगे क्या, वर्टिकल मेंबर को। इससे क्या होता है, इससे क्या होता होगा कि जो वेट है वो और बेहतर तरीके से इफेक्टिवली जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होगा, जिससे स्ट्रक्चर और ज़्यादा स्टेबल होगा। बैटर्ड कितना में रहता है ये आपको याद रखना है, वन इन एट या फिर वन इन टेन में बैटर्ड रहता है। कौन? Vertical members of headgear. तो आप इसको देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे आपको ज़्यादा समझ में आएगा। यहाँ पे देखिए जो, जो हेडगियर है, ठीक है, इसमें क्या है आपके, देखिए ये वर्टिकल मेंबर हुआ, वर्टिकल गर्डर हुआ, बहुत सारा वर्टिकल मेंबर गर्डर से बना होता है, ठीक है। और ये देखिए ये हॉरिजेंटल गर्डर है जो बीच में कनेक्ट किया गया है। यहाँ पर भी देख सकते हैं हॉरिजेंटल मेंबर हो गया, ये वर्टिकल मेंबर हो गया, है ना। तो ये आपको याद रखना है। इसमें ये भी आपको बताया गया है कि टॉप में जो है ये नैरो रहता है, वेयर सब देखिए नीचे ज़्यादा चौड़ा रहता है, ठीक है। और बैटेड रहता है वन इन एट या फिर वन इन टेन। बैटेड का मतलब है कि जैसे हम लोग आठ से दस मीटर ऊपर जाएंगे या सीधा नहीं जाएंगे, हल्का सा जैसे आठ से दस मीटर गए, ठीक है, हल्का सा ऐसा हो जाएगा वो, हर दस मीटर में ऐसा टेढ़ा हल्का सा हो जाएगा, इसको हम लोग बोलते हैं बैटेड। ये तिरछा रहता है। इससे क्या है कि लोड प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट कर सके, स्ट्रक्चर मोर स्टेबल बन सके, इसके लिए हम लोग बैटेड करते हैं। इसके अलावा हेडगियर में फोर मेन लेग्स होते हैं, जिसमें दो जो लेग्स होते हैं वो वर्टिकल मेन लेग्स होते हैं, वहीं दो जो लेग्स होते हैं वो इंक्लाइंड बैक लेग होते हैं। वर्टिकल मेन लेग और इंक्लाइंड बैक लेग दोनों कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। और इनके ऊपर जो है एक प्लेटफॉर्म रहता है, स्टील का प्लेटफॉर्म रहता है या प्लेट रहता है, जहां पर बुश बियरिंग के साथ हेडगियर पुली अटैच करने का वहां पे फैसिलिटी अरेंजमेंट दिया हुआ रहता है। जो वर्टिकल मेंबर हैं, वर्टिकल लेग्स हैं, उनका डिज़ाइन इस तरह से किया जाता है कि वो डेड लोड को और विंड प्रेशर को दोनों को हैंडल कर पाएँ। वहीं जो तिरछे वाले लेग्स हैं, जिसको इंक्लाइंड लेग बोल सकते हैं, आप स्लैंटेड बैक लेग बोल सकते हैं, उनका काम है जो लाइव लोड आ रहा है उनको हैंडल करना। अब इसको डायग्राम से समझ सकते हैं। हेडगियर में चार लेग होते हैं, ठीक है, दो जो है वर्टिकल लेग होते हैं, ये वर्टिकल लेग हो गया और इसके साइड में इधर होगा वर्टिकल लेग, और दो जो है वो बैक लेग होते हैं, इंक्लाइंड लेग होते हैं। दोनों को कनेक्ट किया जाता है बाई हॉरिजॉन्टल गर्डर, और यहाँ ऊपर में देखिए प्लेटफॉर्म भी दिया जाता है बीच बीच में। अब प्लेटफॉर्म में हमको क्या करना रहता है, प्लेटफॉर्म में हम लोग बुश बियरिंग के साथ इसमें हेडगियर पुली अटैच करने का हम लोग यहाँ पे अरेंजमेंट करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा ये भी आपको ध्यान रखना है कि जो वर्टिकल लेग्स हैं इनका काम है डेड लोड को विथस्टैंड करना, डेड लोड को सहना और साथ ही साथ जो विंड प्रेशर है उसको सहना। वेयर जो इंक्लाइंड बैकलेग हैं वो लाइव लोड को सहते हैं, ये आपको याद रखना है। ये हेडगियर के ऊपर प्लेटफॉर्म रहेगा जहाँ पर हम लोग बुश बेयरिंग के साथ हेडगियर पुली अटैच करने का अरेंजमेंट वहाँ पे करते हैं। चलिए कुछ हेडगियर के बारे में और डिटेल जान लेते हैं। हेडगियर में हेडगियर पुली रहता है और साथ ही साथ बेल प्लेट और अन्य चीज़ें भी इसमें लगी रहती हैं। हेडगियर पुली जो है वो डीअटैचिंग बेल प्लेट के ऊपर होना चाहिए और इतना ऊपर होना चाहिए कि जब भी ओवर Winding हो तो रोप कैपल जो है वो हेडगियर पुली तक पहुंचने से पहले केज से अलग हो जाए, इतना हमको डिस्टेंस मेंटेन करना पड़ेगा between bell plate and headgear pulley. लगभग ये जो डिस्टेंस होता है between headgear pulley and bell plate वो लगभग जो है तीन मीटर के बराबर जनरली हम लोग रखते हैं। चलिए नेक्स्ट अभी हम लोग बात कर लेते हैं हेडगियर पुली के बारे में। हेडगियर हो चुका कंप्लीट। तो हेडगियर पुली क्या है इसको थोड़ा पहले देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर जो हमने अभी एक सर्कुलर सा, ठीक है, स्ट्रक्चर देखा था, इसी को हम लोग बोलते हैं हेडगियर पुली। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये हेडगियर के ऊपर जो लगा रहता है, जो रिवॉल्व होता है, घूमता है, ठीक है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, हेडगियर पुली। दिखने में कुछ आपको इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पे दो हेडगियर पुली है Drum Winding में, दो हेडगियर पुली देते हैं, ठीक है, एक एक केज के लिए एक एक हेडगियर पुली लगता है Drum Winding में। तो यहाँ पे देखिए दो दो हेडगियर पुली है। तो अभी थोड़ा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं इसका सबसे पहला प्रोविजन। इसका सबसे पहला प्रोविजन है अबाउट इट्स डायमीटर। इसका डायमीटर के बारे में सबसे पहला प्रोविजन ये है कि इसमें जो रोप लगा रहेगा, ठीक है, तो उसका जो भी डायमीटर होगा उसके सौ गुना कम से कम ये डायमीटर होना चाहिए हेडगियर पुली का। अगर लार्ज डी यानी कैपिटल डी जो है, अगर हम उसको रिलेट करते हैं डायमीटर ऑफ हेडगियर पुली और स्मॉल डी हम लोग मानते हैं डायमीटर ऑफ Winding रोप, तो जो डी होगा वो not less than hundred times to the diameter of winding rope होगा। ये सबसे पहला प्रोविज़न है कि हमारा जो हेडगियर पुली का जो डायमीटर है वो Winding रोप की डायमीटर का कम से कम सौ गुना होना चाहिए। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे समझ सकते हैं कि अगर कोई Winding रोप है जिसका डायमीटर एक सेंटीमीटर है तो पुली इसके सौ गुना होना चाहिए, तो कम से कम कितना होना चाहिए, सौ सेंटीमीटर, इसका मतलब एक मीटर। अगर कोई Winding रोप एक सेंटीमीटर डायमीटर है उसका, तो हेडगियर पुली का जो डायमीटर होगा वो एक मीटर के बराबर होगा, सौ सेंटीमीटर के बराबर होगा। इसके अलावा ग्रुप्स के बारे में भी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। ग्रुप्स मतलब आप ये सकते हैं, ये है ग्रुप, ठीक है, ये आपका ग्रुप है जिसपे Winding रोप जो सिट करता है, चलता है जिसके ऊपर हेडगियर पुली में ना, ठीक है, जिस भी पोर्शन पे Winding रोप कॉन्टैक्ट होकर चलता है उसी को हम लोग बोलते हैं ग्रूव। तो ये ग्रूव कितना होना चाहिए इसके बारे में क्या प्रोविजन है, ये ग्रूव कितना होना चाहिए इसके बारे में क्या प्रोविजन है, कलर चेंज कर लेते हैं। तो सबसे पहला इसका जो प्रोविजन है वो ये है कि अगर ये हमारा जो Winding रोप है वो स्टैंडर्ड है, ठीक है, winding rope standard winding rope है, यानी इसमें स्टैंड्स लगे हुए हैं, तो उसका होता है 110% ऑफ डायमीटर। मतलब Winding रोप का जो डायमीटर होगा उसका 110% होना चाहिए ये ग्रूव, ठीक है। अगर हमारा Winding रोप है लॉक्ड कॉयल तो ये जो ग्रूव होगा वो 105% होना चाहिए डायमीटर ऑफ Winding रोप। ये आपको याद कर लेना है।
इससे क्या होगा, इससे जो है ये इंश्योर होगा कि जो winding रोप है उसका कॉन्टैक्ट ग्रूव में कम से कम एक तिहाई रहे, तो इससे बेटर ग्रिप होगी, बेटर तरीके से केज का अप एंड डाउन होगा। अगर लेस एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट रहेगा तो उससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा स्ट्रेन पड़ेगा रोप में भी और साथ ही साथ पुली जो है वो जल्दी ख़राब होगा, उसमें वेयर एंड टीयर हो सकता है अगर लेसर एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट रहे तो। इसलिए ज़्यादा एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट रहे, ज़्यादा कॉन्टैक्ट रहे, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि जो ग्रूव हम लोग बनाते हैं वो कितना होता है, वो 110% या 105% जो है winding रोप का होता है। स्टैंडर्ड रोप है तो 110% होगा, लॉक्ड कॉयल है तो 105% होगा। इसके अलावा फ्लीट एंगल है जो हेडगियर पुली से एसोसिएटेड है, उसको क्या, उसको उसको कैसे डिफाइन करेंगे उसको भी थोड़ा देखेंगे। एंगल ऑफ फ्लीट या फ्लीट एंगल, ये वह एंगल है जो वर्टिकल प्लेन ऑफ पुली यानी हेडगियर पुली और winding रोप के बीच बनता है जब केज या तो पिट टॉप पर हो या पिट बॉटम पे हो। और ये जो फ्लीट एंगल है वो डेढ़ डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ज़्यादा फ्लीट एंगल होगा तो winding रोप और साथ ही साथ winding हेडगियर पुली दोनों का वियर एंड टीयर हो सकता है। तो अभी समझते हैं फ्लीट एंगल क्या होता है। तो देखिए ये अपन सब, सब सपोज ये है अपना, ठीक है, ये अपना हेडगियर पुली है, इधर से सपोज इधर रस्सा गया होगा, ठीक है, नीचे गया होगा जो winding ड्रम में लगा होगा कुछ इस तरह से। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अपना हेडगियर पुली है, ठीक है, ये इसका winding जो रोप है वो ड्रम पे लगा हुआ है, ये ड्रम है और ये अपना पुली है। यहाँ पर भी सेम डायग्राम है, ये पुली है, ठीक है, और ये अपना ड्रम है, पुली एंड ड्रम, ठीक है। तो क्या होता है कि जैसे जैसे, ठीक है, रस्सा जो खुलता है तो ये winding रोप जो है इधर की ओर बढ़ेगा और जैसे जैसे जो है winding रोप बंधेगा वो इस तरफ बढ़ेगा। मतलब क्या है कि जैसे जैसे जो के जो है वो नीचे जाएगा तो ये इस डायरेक्शन में जो है वो कि ये रोप जो है बढ़ता चला जाएगा और जैसे जैसे केज ऊपर आएगा वो इस डायरेक्शन में है रोप जो है आता स्टार्ट कर देगा, आना स्टार्ट कर देगा। तो अब समझते हैं कि फ्लीट एंगल क्या होता है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि ये है अपना पुली, ये है अपना पुली। तो पुली का वर्टिकल प्लेन यानी ये वाला पुली को दो भाग में बांटने वाला एक इमेजिनरी लाइन को हम लोग क्या बोल देंगे कि वो पुली का वर्टिकल प्लेन है। यहाँ पर भी आप समझ सकते हैं ये पुली का वर्टिकल प्लेन हो गया, वर्टिकल प्लेन ऑफ पुली, ठीक है। तो ये हो गया वर्टिकल प्लेन ऑफ पुली और ये हो गया winding रोप। तो वह एंगल जो वर्टिकल प्लेन ऑफ पुली और winding रोप बनाता हो जब केज पिट टॉप पर या पिट बॉटम में हो तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, फ्लीट एंगल। वह एंगल जो वर्टिकल प्लेन ऑफ पुली, ठीक है, और ठीक है winding रोप बनाता हो जब केज पिट टॉप या पिट बॉटम पे भी हो। यहाँ पर भी देखेंगे ये वर्टिकल प्लेन ऑफ पुली है और ये सपोज winding रोप है, इन दोनों के बीच जो एंगल बन रहा है इसी एंगल को बोलते हैं फ्लीट एंगल। कब बनने, कब बोलेंगे फ्लीट एंगल, जब केज मेरा पिट टॉप पर या पिट बॉटम पे रहता है उस समय हम लोग बोलेंगे फ्लीट एंगल। यही एंगल जो है वो बहुत ही कम रहना चाहिए, डेढ़ डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। डेढ़ डिग्री से ज़्यादा हुआ तो क्या होगा, हमारा winding रस्सा जो है उसका भी वेयर एंड टीयर होगा, जो हेडगियर पुली है इसका भी वेयर एंड टीयर होगा। इसीलिए हम लोग जो हेड हेडगियर पुली में जो फ्लीट एंगल हम लोग जो रखते हैं वो काफ़ी कम रखते हैं, जिससे wear and tear of pulley and winding rope दोनों जो है ना हो। तो ये हुआ हेडगियर पुली के बारे में। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं केज के बारे में। देख सकते हैं यहाँ पर केज लगा हुआ है, इधर भी देखिए ये जो है ये केज है, कलर चेंज कर लेते हैं। यहाँ पर देख लीजिए ये केज है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर केज है, यहीं पर आदमी लोग जाते हैं या टब वगैरह इसी में जो है ट्रैवल करता है अप एंड डाउन। तो केज यही है, ठीक है। केज क्या है? केज एक लिफ्ट के जैसा है जो कि winding रोप के द्वारा सस्पेंड किया जाता है और ये दोनों तरफ से खुला रहता है, जहाँ पर आप गेट इस पर लगा सकते हैं। देखिए ये गेट खुला हुआ है, यहाँ देखिए ये जो गेट है ना खुला हुआ है, इसको हम लोग ऐसा नीचे सरका सकते हैं और गेट को बंद कर सकते हैं। ये दोनों साइड हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो एक तरह का क्या है, लिफ्ट है जिसमें हम लोग मैन, मटेरियल, ठीक है, और कोयला तीनों का ट्रांसपोर्टेशन करते हैं। मिनरल का भी यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन होगा, ठीक है। यहाँ पे मैन भी ट्रैवल कर सकता है, यहाँ पे टब्स भी ट्रैवल कर सकता है, कोयला, मटेरियल सब ट्रैवल कर सकता है। ऊपर से नीचे जाने के लिए यही हमारा कन्वेयंस होता है, ठीक है। तो ये होता है केज। आप देख सकते हैं केज सस्पेंड किया जाता है बाई winding रोप। देखिए winding रोप है, बीच में आता है रोप कैपल, फिर Detaching hook, सस्पेंशन गियर पूरा जाता है, फिर ये केज चेन वगैरह, और ये है हमारा जो है क्या केज। यहाँ पे देखिए दो डेस्क हैं, डेस्क का मतलब दो तल्ला है, ऊपर में भी तल्ला है और नीचे भी तल्ला है। अच्छा, डबल डेकर बस कैसा होता है, डबल डेकर ट्रेन, उसी तरह यहाँ पे डेस्क यहाँ पे दो है, कभी कभी सिंगल, यहाँ पे देखिए सिंगल डेक वाला है, ठीक है। कहीं कहीं जो है कि जो है सिंगल डेक होता है, कहीं कहीं डबल डेक होता है। डबल डेक का मतलब दो तल्ला, सिंगल डेक का मतलब सिंगल, ठीक है। तो ये हो गया केज के बारे में। और यहाँ पे देखिए यहाँ पर हैच भी रहता है बनाया गया। हैच क्या है, सपोज यहाँ पे बंटन लेके जाना है, तीन मीटर मान के चलिए, दो मीटर के आसपास, दो मीटर ढाई मीटर ज़्यादा उतना ऊंचा है, या कोई नुकीला पदार्थ है या लंबा पदार्थ आपको लेके जाना, मटेरियल लेके जाना है, तो केज में तो फिट होगा नहीं, तो उसके लिए यहाँ पे हैच दिया रहता है ताकि इसमें लॉन्ग मटेरियल को ऐसा करके, ठीक है, इस छेद से बाहर करके, ठीक है, हम लोग नीचे लेके जा सकते हैं। जैसे कार में रहता है ना सनरूफ, है ना, कि उधर से सर निकाल सकते हैं, उसी तरह आप समझ सकते हैं कि केज में हैच दिया रहता है फॉर लॉन्ग मटेरियल्स, ठीक है। तो केज का आप समझ सकते हैं केज के बारे में। केज के टाइप्स के बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। केज के दो टाइप्स होते हैं, एक को बोलते हैं सिंगल केज और एक को बोलते हैं टेंडम केज। सिंगल केज का मतलब क्या होता है, ऐसा केज जिसमें एक ही टब जा सकता है उसको बोलते हैं सिंगल केज। वैसा केज जिसमें एक से ज़्यादा टब जा सकता है उसको बोलते हैं टेंडम केज, ठीक है। तो इसके अलावा आप इसमें क्या केज के बारे में डिस्कस करना है कि जब भी हम लोग केज में टब्स या माइन कार्ड डालेंगे तो चूँकि वो केज में है तो हल्का सा मूवमेंट होने पे वो बाहर आ सकते हैं, तो ऐसा ना हो उसके लिए हम लोग केज में कैचेस लगा देते हैं फ्लोर पर, ताकि जो है माइन टब या माइन कार के एक्सल के अगेंस्ट वो लगे और कभी भी जब भी हम लोग का मूवमेंट हो रहा है winding का तो उस समय केज से बाहर टब जो है ना चला जाए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बनाया गया है, ये देखिए ये है केज में लगा हुआ कैच, कैचेस बोलेंगे, ठीक है। ये जो है एक्सल जो होता है ना टब का उसमें फंस जाता है और टब्स को बाहर नहीं जाने देता है, ठीक है। ये आपको याद रख लेना कि यहाँ पे कैचेस दिया गया है। इसके अलावा क्या रहता है केज में, केज में जहाँ पर मैन राइडिंग, मैन राइडिंग का इस्तेमाल होता है तो वहाँ पर एक हैंड बार भी रहता है। देखिए यहाँ पे हैंड बार दिया हुआ है। हैंड बार क्या होता है, जिस पर जो है जो भी वर्कर या जो भी पर्सन जा रहे हैं winding होकर नीचे ऊपर जाना है, वो हाथ वहाँ पे पकड़ करके ऊपर या नीचे जा सकते हैं, होल्ड करने के लिए होता है वो। और साथ ही साथ जो है cages में गेट्स भी रहता है, कोलैप्सिबल गेट्स, जो कि मैनुअली आप ओपन या क्लोज कर सकते हैं या फिर कंप्रेस्ड एयर की सहायता से भी आप उसको ओपन या क्लोज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर भी गेट दिया हुआ है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा ये गेट है, इसको मैनुअली हम लोग नीचे खींचेंगे तो ये पूरा गेट बन जाएगा इस तरह से, ठीक है, तो ये मैनुअल ऑपरेटेड जो है गेट भी हो सकता है या कंप्रेस्ड एयर के माध्यम से ऑपरेट होने वाला गेट भी हो सकता है। इसके अलावा रूफ में हिंज भी होता है या रिमूवेबल डोर होता है, जिसे हैच रहता है, जिसको हमने अभी डिस्कस किया था, लॉन्ग मटेरियल का, लॉन्ग टिम्बर हो गया, लॉन्ग रेल हो गया, जब भी हमको ट्रांसपोर्टेशन उसका करना है तो उसको कर पाएँ, इसके लिए केज के ऊपर हिंज या रिमूवेबल डोर रहता है, एक तरह का खुलने वाला डोर रहता है, ठीक है, या हिंज डोर रहेगा। इसके अलावा हम लोग ने डिस्कस कर ही दिया कि केज, वैसा केज जिसमें सिंगल टब जो है एकोमोडेट होता है उसको सिंगल केज बोलेंगे, और वैसा केज जिसमें एक से ज़्यादा यानी दो टब या दो से ज़्यादा अकोमोडेट होता है तो वैसे ही केजेस को हम लोग बोलेंगे टेंडम केज। ठीक है, दो टब या दो से ज़्यादा टब एक केज में समा जाए तो वैसे ये टब, वैसे केज को हम लोग बोलेंगे कि वो टेंडम केज है। ये हो गया केज के बारे में। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे सस्पेंशन गियर के बारे में। सस्पेंशन गियर क्या है, एक कोई इक्विपमेंट का नाम नहीं है, ये सेट ऑफ अटैचमेंट है। इसमें कई सारे अटैचमेंट होते हैं और इन सबको मिला करके हम लोग बोलते हैं सस्पेंशन गियर। ठीक है, देखिए जो अपना केज होता है ना उसको डायरेक्टली Winding रोप से हम लोग अटैच नहीं करते हैं, इसके बीच में कई सारे जो है, ठीक है, कई सारे अटैचमेंट लगते हैं, तो इन सारे अटैचमेंट को मिला करके हम लोग सस्पेंशन गियर का नाम देते हैं। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए केज नीचे लगा हुआ होगा, यहाँ पर केज चेन है, ये है ट्रायंगुलर डिस्ट्रीब्यूशन प्लेट, फिर यहाँ पे डी लिंक है, फिर यहाँ देखिए सेफ्टी हुक है, फिर यहाँ पे रोप कैपल है और फिर यहाँ पे Winding रोप है। तो देखिए Winding रोप को डायरेक्टली हम लोग केज अटैच नहीं किए हैं, Winding रोप और केज के बीच में कैपल है, अपना डी लिंक है, सेफ्टी हुक है, फिर डी लिंक है, फिर ट्रायंगुलर जो है डिस्ट्रीब्यूशन प्लेट है, फिर केज चेन है, फिर लास्ट में केज हैंगर होगा। तो इन सबको मिला करके हम लोग सस्पेंशन गियर का नाम दिए हुए हैं। इसमें पार्ट्स पूछे जाते हैं, कभी असेंडिंग ऑर्डर में पूछ दिया, कभी डिसेंडिंग ऑर्डर में पूछ दिया, तो डायग्राम आपको याद होना चाहिए। ठीक है, डायग्राम आपको याद होना चाहिए कि सबसे पहला जो सस्पेंशन गियर का भाग होता है वो होता है कैपल, फिर लगा रहता है डी लिंक, डी लिंक के बाद होता है Detaching Hook, ठीक है, या शैकल जिसको बोल सकते हैं, फिर आ, उसके बाद फिर जो है Detaching Hook के नीचे फिर डी लिंक लगा रहता है, फिर इसके नीचे क्या रहता है ट्रायंगुलर बेस प्लेट, फिर जो है वहाँ पे ब्रिडल चेन या केज चेन का बोल सकता है, इसको ब्रिडल या के चेन बोलिए, ठीक है, डी लिंक के माध्यम से लगाए जाते हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इस डायग्राम में थोड़ा आपको ज़्यादा समझ में आएगा, इसको जूम कर देता हूँ। ठीक है, ये देखिए ये यहाँ पे हो गया ये कैपल, कैपल के बाद डी लिंक है, डी लिंक के बाद सेफ्टी हुक होगा, सेफ्टी हुक के बाद फिर डी लिंक होगा। देखिए ये डी लिंक हुआ, उसके बाद फिर क्या है डिस्ट्रीब्यूशन प्लेट इधर कहीं होगा, उसके बाद फिर जो है के चेन इसमें अटैच होगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ये इसमें ज़्यादा क्लियरली समझ में आएगा। सबसे पहले सस्पेंशन गियर का भाग होता है कैपल, ये हो गया कैपल, ठीक है, कैपल कलर चेंज कर लेते हैं इसमें हम, ठीक है। इसके बाद देखिए डी लिंक है या साइकिल भी कभी भी इसको बोलते हैं, फिर आ गया यहाँ पे सेफ्टी हुक, फिर यहाँ पे आ गया डी लिंक, फिर यहाँ पे ट्रायंगुलर बेस प्लेट, ठीक है, फिर आ जाता है केज चेन, ठीक है, और इसके नीचे अगर आप जाएं तो आपको नीचे दिखाई देगा केज हैंगर, कुछ इस तरह से रहता है, ठीक है, केज हैंगर रहता है, उसके बाद फिर केज जो है अटैच हो जाता है। तो सारे अटैचमेंट को मिला करके हम लोग सस्पेंशन गियर कहते हैं।
ठीक है। जनरली हम लोग जो केज चेन होता है वो चार इस्तेमाल करते हैं अगर वो सिंगल केज है, ठीक है। अगर मेरा केज कैसा है, अभी जस्ट अभी हम लोग डिस्कस किए थे टेंडम केज सिंगल केज, अगर सिंगल केज इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमारा जो केज चेन होगा वो कितना होगा, चार होगा, ठीक है। जहाँ पर हम लोग जो है टेंडम केज का इस्तेमाल करते हैं वहाँ पर हमको छः केज चेन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए यहाँ चार केज चेन है, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, दो पीछे, ठीक है, दो आगे दो पीछे। यहाँ पर क्या है, सिंगल केज होगा। लेकिन यहाँ पर देखिए एक केज चेन, दो केज चेन, तीन, चार, पाँच और एक उस साइड होगा, छः यहाँ पे केज चेन का इस्तेमाल हो रहा है। तो छः केज चेन का इस्तेमाल वहाँ पर करेंगे जहाँ पर टैंडम केज हो, और चार केज चेन का इस्तेमाल वहाँ करेंगे जहाँ सिंगल केज हो, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो बाकी चीज़ें तो मैंने बता ही दिया। इसके अलावा रेगुलेशन में ये प्रोविजंस हैं कि जो भी चेन्स हैं, ठीक है, जो भी सस्पेंशन गियर के भाग हैं, ठीक है, चेन हो, हो गए हैं, सबका हैंडलिंग किया जाएगा। हैंडलिंग एक प्रकार का हीट ट्रीटमेंट है, वो आपको करना पड़ेगा हर छः महीने में कम से कम एक बार। सारे सस्पेंशन गियर के पार्ट जो भी हैं उसको खोलना है, साफ़ करना है और एनलिंग करना है, ठीक है, हर छः महीना में कम से कम एक बार। अगर आप एनलिंग करने से बचना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे बढ़िया तरीका है कि जो भी आपके सस्पेंशन गियर के भाग हैं, ठीक है, वो बने होने चाहिए रफ आयरन या फिर माइल्ड स्टील से, ठीक है। आपके डिस्ट्रीब्यूशन प्लेट हो गए हैं, तो के चेन हो गए हैं, जो साइकिल से डी लिंक हो गए हैं, वो सब के सब रफ आयरन या फिर माइल्ड स्टील से बने होने चाहिए। उसमें 1.5% मैग्नीज स्टील उसमें होना चाहिए। अगर 1.5% मैग्नीज स्टील का बना होता है सस्पेंशन गियर का भाग, तो ऐसा जो पीरियोडिकल हीट ट्रीटमेंट करना पड़ रहा है हर छः महीना में एक बार, उससे आपको छूट मिल सकती है। तो ऐसा समझिए कि छः महीना में सस्पेंशन गियर का एनलिंग आपको करना ही पड़ेगा। इसका एक्सेप्शन क्या है? इसका एक्सेप्शन ये है कि अगर सस्पेंशन गियर के भाग 1.5% मैग्नीज स्टील से बने होते हैं तब ऐसा हीट ट्रीटमेंट करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। इसके अलावा रेगुलेशन के अनुसार अभी सस्पेंशन गियर का जो रिन्यूअल टाइम है वो छः साल है, यानी हर छः साल के बाद आपको सस्पेंशन गियर जो है चेंज कर देना है, बदल देना है, दूसरा सस्पेंशन गियर लगाना है। तो लाइफ ऑफ सस्पेंशन गियर कितना हो गया, छः साल हो गया, ठीक है। तो ये हो गया सस्पेंशन गियर के बारे में। सस्पेंशन गियर का एक सबसे इंपॉर्टेंट जो भाग होता है वो होता है safety हुक, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उसको यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। अब देख सकते हैं safety हुक कुछ इस तरह से एक्चुअल में दिखता है, ठीक है। ये है safety हुक, है ना, काफ़ी बड़ा होता है, ठीक है। और ये देखिए ये बेल प्लेट है जो हेडगियर में लगा रहता है, ठीक है। याद कीजिए हम लोग डिस्कस किए थे, कहाँ पर, कहाँ पर नहीं, इधर भी नहीं है। ये देखिए हेडगियर में यहाँ पे लगा होता है कहीं बेल प्लेट, ठीक है। और यहाँ पर आपका winding रोप होगा और यहाँ पर कहीं लगा होगा, ठीक है, सस्पेंशन गियर में safety हुक। तो आपको हमेशा याद रखना है कि ऊपर रहता है बेल प्लेट, ठीक है। तो कहाँ पर, हाँ ठीक है, यहाँ पे। तो safety हुक क्या है, इसको हम लोग Detaching Hook भी कहते हैं, और ये एक सेफ्टी डिवाइस है जो कि रोप कैपल के नीचे रहता है। कहाँ पे रहता है, रोप कैपल के नीचे। इससे पहले हम लोग डिस्कस भी किए थे। ये देखिए safety हुक कहाँ पर है, safety हुक ये रहा हमारा safety हुक, और ये किसके नीचे है, रोप कैपल के नीचे। इसको हम लोग क्या बोले थे, रोप कैपल। तो रोप कैपल के नीचे होता है कौन, अपना safety हुक। अब safety हुक का पर्पस क्या है जी? पर्पस ये है कि जब भी ओवर Winding होगा, ओवर Winding का मतलब कि जो है जो नॉर्मल बैंकिंग लेवल है, नॉर्मल जो रुकने वाला स्थान है पिट टॉप पर, वहाँ ना रुक कर ऊपर चला जाए तो इसको हम लोग बोलते हैं कि ये ओवर Winding हो गया। तो safety हुक का काम है कि जब भी ओवर Winding हो तो केज या स्किप को नीचे गिरने से रोक देना। ठीक है, जब भी ओवर Winding होता है तो क्या होगा कि ये जो ये अपना बेल प्लेट है, कलर चेंज कर लेता हूँ मैं यहाँ पे। ठीक है, होता कैसा है कि ये क्या होता है कि सपोज ये बेल प्लेट है तो बेल प्लेट में कुछ इस तरह से एक ओपनिंग रहता है, तो उधर से जो है आधा जो है अपना safety हुक जो है जैसे क्रॉस करेगा, बीच में इसका जो है ये टकरा जाएगा, एक झटका लगेगा और इसमें लगा रहता है कॉपर पिन, वो टूट करके अलग हो जाएगा। तो ये जो भाग है यहाँ पर जाकर अटक जाएगा और साथ ही साथ जब ये खुला तो ये अपना डीलिंग के साथ कैपल अलग हो गया Winding रोप के साथ, और ये safety हुक जो है पूरे केज को बेल प्लेट में लटका लेता है। ठीक है, तो ये जो safety हुक है ये बेल प्लेट में लटक जाएगा। ठीक है, तो शाफ्ट में जो केज है वो गिरने से रुक जाएगा। ठीक है, इसको ऐसे समझिए कि सपोज, ठीक है, ये यहाँ पे केज उतरता है, अब यहाँ पर केज उतरता है, कभी अगर ये ऊपर चला जाए, यहाँ पर ना रुक ऊपर चला जाए तो उसे बोलेंगे ओवर Winding. तो क्या होगा कि जैसे जैसे ओवर Winding होगा ऊपर जाएगा केज, वो टकरा जाएगा हेडगियर पुली से, हेडगियर पुली डैमेज हो गया और साथ ही साथ केज फिर जाके नीचे शाफ्ट में गिर जाएगा, तो पूरा बहुत ही बड़ा डिजास्टर कंडीशन जो है बनता है। तो ऐसा ना हो, इसके लिए क्या होता है कि यहाँ पर बेल प्लेट तो लगा ही रहता है, safety हुक क्या करेगा, इस बेल प्लेट की ओपनिंग में आधा जैसे क्रॉस गया तो इसमें लगा होता है कॉपर पिन, वो टूट जाता है और सेफ्टी जो हुक है वो खुल जाता है। यहाँ पर खुलने से क्या होगा, ये जो Winding रोप के साथ जो कैपल था वो अलग हो गया और केज जो है वो अलग हो गया, और केज जो है safety हुक की सहायता से यहाँ पर जो है अटक जाएगा, कहाँ पर, बेल प्लेट में। ठीक है, तो ये देखिए इस तरह से अटक जाएगा, ये बेल प्लेट है ना, ये बेल प्लेट में इस तरह से safety हुक अलग हो गया और ये जो है अपना कैपल है वो अलग हो जाएगा। तो इससे जो बहुत बड़ा जो दुष्परिणाम है ओवर Winding का, ठीक है, उससे खतरा जो है हम लोग कम कर सकते हैं। यह है safety हुक का काम। ठीक है, अभी यहाँ पे safety हुक जो है जनरली हम लोग इसका इस्तेमाल वर्टिकल शाफ्ट में करते हैं और वर्टिकल शाफ्ट में भी Drum Winding में करते हैं। Koepe Winding में हम लोग इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। Koepe Winding में safety हुक का इस्तेमाल नहीं किया जाता, सिर्फ Drum Winding में करना है और वो भी वर्टिकल शाफ्ट में करना है। ठीक है, safety हुक दो टाइप के होते हैं, एक आर्मोर्ड Detaching Safety Hook होता है, दूसरा होता है किंग safety हुक। ये जो है ये है आर्मोर्ड Detaching Safety Hook और ये है किंग टाइप जो है safety हुक। ठीक है, इन दोनों में कॉपर पिन लगा होता है। यहाँ देखिए कॉपर पिन लगा हुआ है, देखिए यहाँ पर भी कॉपर पिन लगा हुआ है, दोनों में कॉपर पिन लगा हुआ है। यही कॉपर पिन टूट जाता है जब safety हुक आकर के बेल प्लेट से टकराता है तो कॉपर पिन टूट जाता है, ये अलग हो जाता है। तो यहाँ पर जो डीलिंग था वो ऊपर चला जाएगा खुल करके, ये खुल के ऊपर चला गया, यानी Winding रोप अलग हो गया और safety हुक के साथ जो केज चेन वगैरह है, है ना, और केज है वो अलग होकर के बेल प्लेट में अटक करके रह जाता है। तो ऐसे ये safety हुक काम करता है।
ठीक है, तो सीयरिंग पिन एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है safety हुक का, इसीलिए सीयरिंग पिन को हम लोग जो डिज़ाइन इस प्रकार से करते हैं कि वो टूट जाए जब भी एक्सेसिव फोर्स या लोड जो है अप्लाइड होता है safety हुक में तो टूट जाए, जैसे कि ओवर winding के केस में होता है, है ना। सीयरिंग पिन जो है चूँकि अच्छे से ब्रेक कर जाए जब भी फोर्स लगे, तो उसके लिए हम लोग जो है कॉपर का बनाते हैं हम लोग, ठीक है। सीयरिंग पिन जो है कॉपर का होता है, ताकि जब भी ओवर winding हो, ये अपना बेल प्लेट है सपोज, इससे टकराए, ठीक है, तो ये क्या हो जाए, ये डी लिंक के साथ winding रोप अलग हो जाए और ये जो safety हुक है बेल प्लेट पर बैठ जाए और यहाँ पर केज जो है अटक के रह जाए, जैसे यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो ये इसका पर्पस होता है, safety हुक का पर्पस होता है। इसके अलावा safety हुक के एग्जामिनेशन के बारे में भी यहाँ पे कुछ प्रोविजंस है। ये है कि जो safety हुक है उसको खोला जाएगा, उसकी जांच की जाएगी, उसको रिफिट किया जाएगा हर छः महीना में कम से कम एक बार, एक नॉर्मल शाफ्ट के लिए। अगर सिंकिंग शाफ्ट है तो सिंकिंग शाफ्ट में safety हुक को खोलना है, जांच करना है, फिर उसको रिफिट करना है, ये काम आपको हफ्ता में कम से कम एक बार करना होगा। अगर नॉर्मल शाफ्ट है तो छः महीना में करना है, सिंकिंग शाफ्ट है तो हर महीना में करना है। इसके साथ ही जो डीअटैचिंग बेल प्लेट है जो कि हेडगियर में रहता है, देखिए यहाँ पर ये डीअटैचिंग बेल प्लेट है, ये हेडगियर में है, इस ओपनिंग का भी जांच करना है, ठीक है। कब करना है? हर तीस दिन में करना है, मंथली करना है, ठीक है, क्योंकि ये ओपनिंग के थ्रू अगर ये safety हुक नहीं गुजरा तो ये safety हुक कभी अटक ही नहीं पाएगा, ठीक है, बेल प्लेट पे, तो फिर केज को कैसे लटका पाएंगे। इसलिए बीच बीच में हम लोग क्या है हर महीना में इसकी जांच करते हैं, किसकी, बेल प्लेट की। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट अभी हम लोग जो इक्विपमेंट के बारे में बात करेंगे वो है safety catches. Safety catches का मेन जो पर्पस होता है वो बैकअप मैकेनिज्म के रूप में होता है कि इन केस डीअटैचिंग जो प्लेट है, डीअटैचिंग बेल प्लेट है, वो केज को हैंग ना करा पाए safety हुक की सहायता से, ठीक है, ना करा पाए और जो है केज ओवरवाइंडिंग होने के बाद नीचे गिरने लगे, तो वैसे केसेस में जो है केज को नीचे गिरने से रोकने के लिए safety catches रहता है। ये क्या, ये किस तरह के होते हैं, देखिए आप साफ में देखिएगा तो इस तरह के, इस तरह की, इस तरह के स्ट्रक्चर में बने होते हैं। तो ये इस तरह से बने होते हैं कि जब ऊपर जाना चाहे तब तो जा सकते हैं, लेकिन जैसे ही नीचे आना आएगा केज नीचे, तो ये केज जो है इसमें अटक जाएगा, अटक जाएगा तो नीचे ना नहीं जा पाएगा। तो ये सेफ्टी कैच का जो क्या है काम है कि ओवर winding के बाद अगर safety हुक नहीं काम कर पाता है तब भी जो है केज को शाफ्ट के नीचे जाने से रोक देगा, शाफ्ट में ही अटका के रख देगा। ये नेक्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट इक्विपमेंट था keps. keps क्या है, ये रिट्रैक्टेबल सपोर्ट्स होते हैं जो कि पिट टॉप पर यानी शाफ्ट टॉप पर जो है केज को सपोर्ट करते हैं फ्रॉम बॉटम, बॉटम से सपोर्ट करते हैं, ठीक है। इसको कैसे समझना है इसको थोड़ा समझ लीजिए। यहाँ पर आप देखिए इस, इस डायग्राम में, यहाँ पर जब भी केज आएगा ऐसा, यहाँ पर जब भी केज आएगा इस तरह से, तो केज को, ठीक है, यहाँ पर सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे क्या है रिट्रैक्टेबल सपोर्ट होता है कुछ इस तरह से कि बाद में जो नॉर्मल केस में वो नीचे हो जाए, जब हम लोग लीवर पुल करें, पुश करें तो ये ऊपर हो जाए ताकि नीचे से केज को सपोर्ट करे, कहाँ पर, पिट टॉप पर। तो इसी स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं कि ये keps है, ठीक है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से, ये देखिए ये अभी ऑन नहीं है, ठीक है, जैसे इसको ऑन करना है, लीवर ऑन करना है तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा और केज जो है इसके ऊपर जो है सपोर्टेड रहेगा, ठीक है। ये आपको ऐसा याद रखना है, ठीक है। तो ये क्या है कि keps का काम क्या होगा, keps का काम हो गया केज को सपोर्ट करना, ताकि जो अपना डेकिंग लेवल है, जो बैंकिंग लेवल उसे जो है केज वो अलाइन कर सके, ठीक है। सपोज ये शाफ्ट है, यहाँ पर आया केज, तो ये हिलता डुलता रहेगा, है कि नहीं है, हवा में है तो हिलता डुलता रहेगा, इसलिए यहाँ पर नीचे नीचे से केज को सपोर्ट करने के लिए क्या रहता है, keps रहता है, ताकि स्टेबल रहे केज और साथ ही साथ प्रॉपरली डेकिंग लेवल से वो अलाइन हो जाए, ताकि वर्कर उतरना है तो प्रॉपरली उतर सकें, अनलोडिंग करना है कोई टब का, लोडिंग करना है टब का, वो हो सके। ये सब करने के लिए keps हम लोग प्रोवाइड करते हैं। पिट बॉटम में keps की जरूरत नहीं होती है क्योंकि वहाँ पर केज जो है सॉलिड प्लेटफॉर्म पे रेस्ट करता है जो स्टील गर्डर का या वुडन प्लैंक्स का बना होता है। keps की जरूरत हम लोग को Koepe Winding सिस्टम में नहीं होती क्योंकि वहाँ पे कुछ अलग मैकेनिज्म केज को सपोर्ट करने के लिए होता है। शाफ्ट के टॉप पर जो है keps को ऑन और ऑफ करने का काम जो है बैंक्समैन का होता है, जो किसी एक लीवर को, ठीक है, पुश पुल करने से वो एक्टिवेट या डीएक्टिवेट करता है keps को। तो ये आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट अभी हम लोग बात करेंगे गाइड्स के बारे में। गाइड्स क्या होता है? गाइड्स देखिए रोप या रेल सेक्शन होते हैं जो शाफ्ट में इस्तेमाल किए जाते हैं दो केज को आपस में टकराने से रोकने के लिए, या फिर केज और शाफ्ट का साइड से टकराने से रोकने के लिए, ठीक है, और साथ ही साथ केज का स्मूथ रन इंश्योर करने के लिए हम लोग गाइड्स देते हैं। ये गाइड रोप का भी हो सकता है, रेल सेक्शन का भी हो सकता है। तो डायग्राम में आप देख सकते हैं ये है अपना केज, ये केज है, ठीक है, और यहाँ पर देखिए केज के, देखिए ये अपना Winding रोप है, सॉरी केज चेन है, Winding रोप अलग से होगा। यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर केज के साइड साइड में एक रस्सा जा रहा है, साइड साइड में पूरा नीचे तक जा रहा है, ठीक है, हेडगियर में एक एंड रहता है और पूरा नीचे जा रहा है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं गाइड्स, ठीक है। ये रेल सेक्शंस का भी हो सकता है और ये रोप भी हो सकता है। तो अगर रेल सेक्शन का है तो देखिए इस तरह से पूरा रहता है, नीचे तक जाएगा, और अगर गाइड का है तो ये देखिए यहाँ पे हम लोग गाइड रोप जो है एक एंड हम लोग हेडगियर पे फिक्स करते हैं और दूसरा एंड चीज़ वेट की सहायता से या बॉटम क्लैंप की सहायता से नीचे, ठीक है, सस्पेंड रहता है। सबसे पहले डिस्कस करते हैं गाइड के टाइप्स के बारे में। तो गाइड्स के दो टाइप्स होते हैं, पहला रिजिड गाइड और दूसरा है गाइड ropes. रिजिड गाइड जो है रेल सेक्शन के बने होते हैं जो कि शाफ्ट में एक अंतराल पे फिट किए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। ये क्या है, ये रेल के टुकड़े हैं, ठीक है, या लकड़ी से भी बनाए जाते हैं जनरली, लेकिन लोहा का इस्तेमाल किया जाता है या रेल का इस्तेमाल किया जाता है, तो वहाँ इसका इस्तेमाल होता है, ठीक है। और ये हमारा रहा केज, तो दो केज जो है तो दोनों के लिए अलग अलग जो है गाइड्स होंगे, तो इनको हम लोग क्या बोलेंगे, रिजिड गाइड, जो रेल सेक्शन से बने होते हैं। दूसरा होता है गाइड रोप। देखिए केज है, केज की तरफ दिख, दिख रहा है चारों तरफ आपको एक रस्सा लगा हुआ है, तो इन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, गाइड ropes, ठीक है। तो रिजिड गाइड बने होते हैं रेल सेक्शन से, वहीं गाइड रोप बने होते हैं वायर रोप से। ये वायर रोप से अगर बने होते हैं तो कहाँ से कहाँ तक जाते हैं, तो देखिए जो गाइड ropes होते हैं, यहाँ पर मैं बताता हूँ, गाइड रोप जो होते हैं उनका एक सिरा तो हेडगियर पर रहता है, ठीक है, और दूसरा सिरा जो है नीचे सॉफ्ट बॉटम में सस्पेंड रहता है बाई चीज़ वेट। ये चीज़ वेट है, चीज़ वेट की सहायता से सस्पेंड रहता है या फिर बॉटम क्लैंप का इस्तेमाल करते हैं। ये है बॉटम क्लैंप, बॉटम क्लैंप का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, गाइड के लोअर एंड पे। तो ये आपको हमेशा याद रखना है। गाइड से कितने टाइप है, दो टाइप्स हैं, वायर वाला रहेगा तो गाइड रोप, रेल सेक्शंस का रहेगा तो रिजिड गाइड। गाइड रोप का इस्तेमाल करेंगे तो अपर एंड कहाँ रहेगा, पहला एंड तो फिक्स रहेगा किस पे, हेडगियर में, और जो लोअर एंड है, नीचे वाला सिरा है, वो सस्पेंडेड रहता है with a cheese weight. Cheese weight की सहायता से सस्पेंड रहेगा या फिर बॉटम क्लैम्प्स की सहायता से फिर बॉटम पे सस्पेंडेड रहता है।
रिजिड गाइड्स के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। ये है रिजिड गाइड्स, ये हार्ड लकड़ी या स्टील के बने होते हैं, लाइक रेल सेक्शंस के। और अगर ये लकड़ी के बने हों तो इनका जनरली जो साइज होता है वो 10 सेंटीमीटर बाई 20 सेंटीमीटर का सेक्शन साइज होता है, ठीक है। ये जो गाइड्स होते हैं are fix to horizontal beams called buntons across the shaft spaced at one space to 1.8 to 3 metres apart. अभी क्या होता है कि जो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर डायग्राम बहुत अच्छे से बताया गया, ये शाफ्ट है, देखिए हर केज के लिए अलग गाइड होगा। या देखिए ये जो क्या है, ये ठीक है लकड़ी का या स्टील का बना हुआ रेल सेक्शन है, ये पूरा टॉप से लेके बॉटम तक जाएगा ये, ठीक है, ये पूरा टॉप से लेके बॉटम तक जाएगा और ये कनेक्टेड रहता है विद हॉरिजॉन्टल गर्डर, कहाँ पर, शाफ्ट के साइड से, ठीक है। ये जो बंटन हम लोग देते हैं इसे हम लोग क्या बोलते हैं, बंटन। हॉरिजॉन्टल बीम को या हॉरिजॉन्टल गर्डर को क्या बोलते हैं, बंटन। ये जो है हम लोग शाफ्ट में कितना अंतराल पे देते हैं, 1.8 से लेके 3 मीटर के अंतराल पे हम लोग ये बंटन देते हैं, हॉरिजॉन्टल बीम या हॉरिजॉन्टल बंटन, ठीक है। बाकी पूरा रेल सेक्शन इस तरह से रहेगा और साइड शाफ्ट में इस तरह से सपोर्ट किया हुआ रहेगा इस तरह से, और इसी के बीच में केज जाएगा। ये जो बंटन दिया हुआ है वो कितने अंतराल पर रहेंगे, 1.8 से लेकर 3 मीटर के अंतराल में रहेंगे। रिजिड गाइड्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होते हैं, लेकिन उनका डिमेरिट ये है कि वो ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं फ्लो ऑफ एयर, क्या हवा जो बह रहा है शाफ्ट के अंदर जा रहा है उसमें जो है बाधा उत्पन्न करते हैं। ये इसका सबसे बड़ा डिमेरिट। और सबसे बड़ा ये भी डिमेरिट है कि इसमें ज़्यादा मेंटेनेंस की आवश्यकता पड़ती है। सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, स्टेबल होते हैं, पर मेंटेनेंस काफ़ी ज़्यादा इसमें है और साथ ही साथ फ्लो ऑफ एयर में ऑब्स्ट्रक्शन प्रोड्यूस करते हैं। चलिए ये तो हुआ रिजिड गाइड्स के बारे में। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं फ्लेक्सिबल गाइड्स के बारे में, जिसे गाइड रोप भी कहा जाता है। गाइड रोप वायर ropes के बने होते हैं और ये वायर रोप या तो लॉक्ड कॉइल कंस्ट्रक्शन के होते हैं या फिर स्टैंडर्ड ropes के होते हैं। स्टैंडर्ड रोप अगर है तो वन बाई सिक्स का इनका कंस्ट्रक्शन रहता है। ये जो फ्लेक्सिबल गाइड्स है या ये जो रोप गाइड्स हैं वो सस्पेंडेड रहते हैं फ्रॉम हेडगियर। इनका एक सिरा हेडगियर में रहता है और दूसरा सिरा जो है पिट बॉटम के नीचे जो है इस तरह से चीज़ वेट की सहायता से या बॉटम क्लैम्प की सहायता से जो है वो सस्पेंडेड रहता है, ताकि जो स्वेइंग है, जो ऑसिलेशन है वो कम हो। जो भी हिल डुल सकते हैं, जब भी केज का मूवमेंट होगा हिल डुल सकते हैं ना, तो ये ना हो उसके लिए नीचे जो है हम लोग गाइड रोप के नीचे क्या करते हैं, चीज़ वेट जो है अटैच कर देते हैं या बॉटम क्लैम्प से उसको अटैच कर देते हैं। गाइड रोप का जो जनरली लाइफ होता है वो लगभग 10 साल के आसपास होता है। जो कि गाइड रोप का इस्तेमाल कर रहे हैं तो मूवमेंट के दौरान जो है ऑसिलेशन होगा, मूवमेंट होगा, तो क्या हल्का सा हिले डुलेंगे, स्पेशली कहाँ पे ज़्यादा हिले डुलेंगे, मिड पॉइंट पे, ठीक है। सपोज यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पे हिलना डुलना होगा केज का, तो हिलने डुलने से आपस में टकराए ना, इसके लिए आपको जरूरी है कि कम से कम दो केज के बीच में, दो केज के बीच में जो गैप है वो कम से कम 40 सेंटीमीटर रहना चाहिए, ये आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो ये हुआ ऑल अबाउट फ्लेक्सिबल गाइड्स या गाइड रोप। अब हम लोग कुछ पी वाई क्यूज डिस्कस करेंगे जो कोल इंडिया लिमिटेड के वेरियस एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। तो BCCL के 2016 का सरदार एग्जाम हुआ था, वहाँ पर ये क्वेश्चन आया था कि the diameter of winding drum shall not be less than A times the diameter of rope where A is given by. तो आपको इसका आंसर बताना है 50, 75, 100 या 150। Winding ड्रम का जो डायमीटर होगा Winding रोप के डायमीटर का कितना गुना होगा, ये आपको बताना है।
कमेंट में आप बता सकते हैं ताकि जो है हमको भी थोड़ा आइडिया हो कि आप लोग को मैंने जितना भी समझा अभी तक, जो भी इस पूरे मॉड्यूल में समझ में आया है कि नहीं आया। keps के लिए भी क्वेश्चन आया था, keps are used in Koepe winding, direct haulage, endless haulage, drum winding. Keps का सवाल जो है BCCL 2016 का सरदार एग्जाम में भी पूछा गया था, ईसीएल का 2018 एग्जाम में भी पूछा गया था। ईसीएल का 2018 एग्जाम में जो थोड़ा सा ऑप्शन था वो थोड़ा चेंज था, पर क्वेश्चन सेम ही था। तो इसका क्या आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर टू इसको हम लोग नाम दे देते हैं, इसका आंसर क्या होगा आप कमेंट में बताइए। इसके अलावा अगला क्वेश्चन आया था कि what is the minimum diameter of drums और sheaves of the winding engine, ठीक है, and the pulleys and the sheaves used in the case of winding install before twenty fifth of October nineteen fifty five as permitted by the chief inspector of mines. लगा कि अगर कोई winding इंस्टॉलेशन 25 अक्टूबर 1955 से पहले का है तो उसमें लगाया गया winding ड्रम का जो डायमीटर है या winding सीव का जो डायमीटर है वो winding रोप का डायमीटर का कितना गुना होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये हुआ। अच्छा एक और क्वेश्चन है, एक और है ना, दो क्वेश्चन अभी और है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर, इसको मैं ती, तीसरा कर देता हूँ ना, ये चौथा हो गया। ये पहला क्वेश्चन ये हो गया, ये दूसरा सवाल, ये तीसरा सवाल हो गया, ये हो गया चौथा सवाल कि जो फैक्टर ऑफ safety है सस्पेंशन गियर का वो कितना होगा अगर हम थ्रेडेड जॉइंट का इस्तेमाल करें। ये सवाल आया था 2018 के इस एग्जामिनेशन में, ठीक है। अगर सस्पेंशन गियर का फैक्टर ऑफ safety कितना होगा अगर हम लोग थ्रेडेड जॉइंट का इस्तेमाल करते हैं तो। इसके अलावा ये सवाल आया था कि एम सी एल दो हज़ार तेईस में कि winding rope should not make an angle more than dash degrees with the plane of sieve और पुली। जो पुली या सीव है उसका प्लेन, वर्टिकल प्लेन और जो winding रोप है उसके बीच में जो एंगल है कितना ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इन सभी क्वेश्चंस के जो आंसर हैं आप कमेंट में बता सकते हैं। तो ये हुआ सभी पी वाई क्यूज़। आपको जो भी आंसर है आप कमेंट में बता सकते हैं कि इस क्वेश्चन का कौन सा आंसर है, ताकि हमको भी थोड़ा आइडिया रहे कि जितना भी मैंने बताया आपको समझ में आया कि नहीं आया। इसके अलावा अगर आप और ही ऐसे वीडियोस चाहते हैं कि मैं फ्यूचर में बनाऊँ तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि एज अ मोटिवेट होकर हम लोग और ज़्यादा अच्छे यूजफुल कंटेंट आपके लिए जल्द से जल्द अपलोड कर सकें। मिलते हैं एक और ऐसी वीडियो में। टिल then as always, जय हिंद, जय भारत।